युक्रेन को नश्ट करने के अपने मनसुदे को पूरा करने की तरफ रूस काफी तेजी से बढ़ता जा रहा है और युक्रेन पर लगातार हमले कर रहा है रूस की निशाने पर युक्रेनी सनित ठिकानों से लेकर युक्रेन के उर्जा इंफ्रास्ट्रक्शर और उसके महत्वपोर्ण इलाके हैं हत्यारों की कमी का मारा हुआ युक्रेन रूसी हमलों से तबाह है उसे कुछ नहीं सूज रहा या आखिर वो अपना बचाओ करे तो कैसे करे रूस ने ताजा हमला युक्रेनी एर बेस पर किया है युक्रेन के निप्रो पेट्रोस ख्षत्र में सेना के एविएटर स्कुए एर बेस पर कई रूसी मिसायलों से हमले किये गया है इन हमलों के ड्रोन फुटेज भी सामने आये है सामने आये फुटेज में कई MiG-29 लड़ाकों विमानों और परिवन विमानों को विसपोटों के बीच फसा हुआ दिखाया गया है रूस ने युद्र सामगरी रखे जाने वाले डिपो पर भी हमला किया है एक अन्य वीडियो में बेस के पास तैनात S-300 Air Defense System पर सीधा हमला दिखाया गया है हाला कि इस हमले में युक्रेन के S-300 Air Defense System ने अपना बचाओ या पलटवार क्यों नहीं किया इसकी वज़ा नहीं पता चल सकी रूसी हमले में कम से कम दो MiG-29 जेट और एक S-300 Air Defense बैटरी नस्ठ हो गई है रूस के इस हमले ने युक्रेन और उसके समर्थकों की चिंता और बढ़ा दी है दरसल रूस में जिस Aviator Square Air Base पर हमला किया है वो देनेप्र शहर के ठीक दक्षिन में स्थित है जो फ्रन्ट लाइन से लगभग 100 किलोमेटर के दूरी पर है यानि रूसी से न युक्रेनी फ्रन्ट लाइन के करीब पहुँच गई है अभी हाली में युक्रेन के पश्चिम और यूरोपिय संग समर्थकों ने चिंता जताई है कि रूस आने वाले हफ्तों में युक्रेन की फ्रन्ट लाइन को नश्ट करने के करीब पहुँच रहा है फ्रन्ट लाइन किसी भी देश या क्षित्र की सबसे मजबूत डिफेंसिव लाइन मानी जाती है यानि दुश्मन ने इसको नश्ट कर दिया तो फिर मान कर चलिए कि अब उसका आगे का रास्ता काफी आसान हो गया अमेरिका भले ही यूकरेन को सेन हथियार नहीं दे पा रहा है लेकिन वो रूस को जीतते हुए भी नहीं देखना चाहता लेकिन यदि अमेरिका यूकरेन के लिए फंड जारी करने में विफल रहता है तो यूकरेन की हार तै है यूक्रेन की हार एक तरह से अमेरिका की भी रड़नितिक हार होगी क्योंकि युद्ध की शुरुआत से ही अमेरिका खुल कर यूक्रेन का समर्थन कर रहा है अमेरिका खुल कर रहा है झाल झाल